This is Akanksha Singh, welcome you on YouTube channel WaytoJRF। ये है practice set नंबर टू, जिसमें हम क्वेश्चंस कर रहे हैं जो कि आपके लिए बेनिफिशियल होंगे UGC_NET_JRF के लिए, TGT, PGT के लिए, अभी Lt ग्रेड की वैकेंसीज आने वाली हैं उनके लिए भी, या फिर Home Science से रिलेटेड आप किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उन सब के लिए आपको आपके लिए बेनिफिशियल है। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। एंड अगर आप चैनल पर आज पहली बार हैं या अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ये सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, यहाँ से आप फॉलो कर सकते हैं। ये टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आपको ये सारे जो भी वीडियो हम यहाँ पे क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं इन सबका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। और साथ में यहाँ पे शाम को डेली क्विज़ होती है, तो आप उसको भी चैनल को ज्वाइन करके आप वहाँ से क्विज़ को भी अटेंड कर सकते हैं। सारे वीडियो क्लासेस एंड सभी जो भी क्विज़ वगैरह जो भी होता है सब फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप इसको फ्री फ्री में आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टाग्राम एंड यहाँ से फेसबुक फेसबुक पेज है जो आप यहाँ से फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है the ideal size for flash card is. सबसे पहले ये बताना है कि जो फ्लैश कार्ड्स होते हैं उसके लिए एक आइडियल साइज़ क्या है। तो फ्लैश कार्ड क्या है, ये दस से बारह कार्ड्स होते हैं जिससे हम अगर कोई अवेयरनेस प्रोग्राम हो रहा है तो वो अवेयरनेस प्रोग्राम के लिए इंफॉर्मेशन को कैसे कन्वे करना है, लोगों तक कैसे पहुंचाना है एक स्टोरी के फॉर्म में, उसके लिए फ्लैश कार्ड यूज़ किए जाते हैं। और स्पेशली ये उस पॉपुलेशन में यूज़ किए जाते हैं या फ्लैश कार्ड ऐसी जगह पे यूज़ किए जाते हैं जहाँ की पॉपुलेशन हम बोल सकते हैं इलिटरेट है, जो जहाँ पे लोग ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, वो ऐसे डायरेक्ट टू डायरेक्ट लाइंस नहीं पढ़ सकते हैं, उनके लिए फ्लैश कार्ड्स यूज़ किए जाते हैं। ये दस से बारह कार्ड्स में जो भी हमको इन्फॉर्मेशन देनी है उसको एक स्टोरी के फॉर्म में बना के उन लोगों तक ये अवेयरनेस या जो भी इन्फॉर्मेशन है वो पहुंचाई जाती है। तो उसमें फ्लैश कार्ड का आइडियल साइज बताना है ये क्या है। तो आपको ये भी बहुत ध्यान देखना है कि ये इंचेस में दे रखा है, कहीं कहीं सेंटीमीटर में भी दे रखे होते हैं मेजरमेंट्स। अगर आपको ये इंचेस में दे रखा है तो ये टेन इंटू ट्वेल्व इंचेज सही हो जाएगा, और कहीं कहीं आपको ये सेंटीमीटर में भी दे रखा होता है तो ये आपकी अप्रॉक्स ट्वेंटी टू इंटू ट्वेंटी एट या फिर कहीं कहीं पे थर्टी भी आपको लिखा मिल जाएगा। अगर सेंटीमीटर में दिया है तो आपको बाईस इंटू थर्टी वाला सेलेक्ट करना है, और अगर आपको इंचेस में दे रखा है तो टेन इंटू ट्वेल्व। और आप यहाँ से ये भी याद रख सकते हैं कि टेन इंटू ट्वेल्व इंचेस का आइडियल साइज होता है और दस से बारह ही फ्लैश कार्ड जो है वो यूज़ किए जा सकते हैं। तो एक नंबर से आप दो चीज़ें याद रख सकते हैं कि दो जब भी अगर फ्लैश कार्ड यूज़ कर रहे हैं तो दस से बारह फ्लैश कार्ड यूज़ किए जाते हैं, और इनके अगर हम आइडियल साइज़ की बात करें तो टेन इंटू ट्वेल्व इंचेज इनका आइडियल साइज़ भी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what is Oedipus complex. Oedipus complex क्या है? यहाँ पे आपने दो टर्म पढ़े होंगे, एक तो ऑडिपस कॉम्प्लेक्स, एक इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स। तो अगर हम बात करें ऑडिपस कॉम्प्लेक्स की तो ये बॉयज़ के लिए होता है, और अगर हम बात करें इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स की तो ये गर्ल्स के लिए होता है। तो ये होता क्या है, स्पेशली ये होता है कि बॉय का अट्रैक्शन फॉर हिज मदर, तो मतलब अपोजिट सेक्स के लिए जब अट्रैक्शन होता है उसको हम बोलते हैं ऑडिपस कॉम्प्लेक्स। ये हमने जो थ्योरी पढ़ी है फ्रायड की साइकोसेक्सुअल थ्योरी, उसमें ये है, और ये term Oedipus complex and Electra complex कौन सी वाली स्टेज में इसको डिस्कस किया गया है ये आपको बताना है। क्योंकि हमने अगर हम बात करें फ्रूड की साइकोसेक्सुअल थ्योरी तो इसको हमने डिटेल में, इसकी वीडियो हमने डिटेल में इसको हमने डिस्कस किया है। तो इसमें टोटल फाइव स्टेजेस होती हैं। तो ये कौन सी वाली स्टेज है जिसमें ऑडिपस कॉम्प्लेक्स और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स को डिस्कस किया जाता है, इसको हमने एक स्टोरी के फॉर्म में भी जब हम डिटेल में हमने जब पढ़ा है वीडियो ये डिस्कस किया है, तो वहाँ पे एक स्टोरी के फॉर्म में भी हमने इसको डिस्कस किया है कि एक राजा होता है तो उसका जो बेटा होता है वो अपने फादर का जो है वो उनको मर्डर कर देता है, इसलिए क्योंकि वो अपनी मदर से शादी कर सके। ये एक इस, इस टाइप की स्टोरी हमने भी डिस्कस की थी, वो है ऑडिपस कॉम्प्लेक्स। मीन्स बॉय को अट्रैक्शन होता है मदर की तरफ, और अगर हम बात करें इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स की तो गर्ल्स को अट्रैक्शन होता है फादर की तरफ। ये है Oedipus complex. Option number A इसका सही हो जाएगा। तो ये कौन से स्टेज में डिस्कस किया गया है, ये आंसर आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, moderate hearing loss is indicated when a child can hear only at. Moderate hearing loss मतलब मध्यम श्रवण हानि का संकेत हमने पढ़ा ना, moderate, severe, mild, moderate, severe, severe के बाद आता है प्रोफाउंड। तो ये हमने मॉडरेट की अगर हम बात कर रहे हैं तो मॉडरेट कौन सा हियरिंग लॉस है जिसको हम बोलेंगे ये मॉडरेट हियरिंग लॉस है। तब जब 41 से 55 डेसिबल की जो साउंड है अगर बच्चा उसको प्रॉपरली सुन नहीं पा रहा है, उस पर कोई रिएक्शन नहीं देता है, तो उसको हम बोलेंगे मॉडरेट हियरिंग लॉस, 41 से 55 डेसिबल, और ये साउंड की यूनिट है डेसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, when does sexual urges reemerge. तो ये भी हमने फ्रूड की साइकोसेक्सुअल थ्योरी में पढ़ा है। इसमें बात कर रहे हैं कि जो सेक्सुअल अर्ज है ये दोबारा से रीइमर्ज क्यों होती है, कब होती है। अभी हमने लास्ट में स्टेज में डिस्कस किया Oedipus complex and Electra complex. तो ये होता है स्टार्टिंग, इसके बाद ये अर्जेस अदर, जैसे बच्चा स्कूल जाता है उसको वहाँ से वो फिजिकल एक्टिविटी में एंगेज हो जाता है, होमवर्क एंगेज हो जाता है, बहुत सारे अपने फ्रेंड सर्कल में एंगेज हो जाता है। तो ये सेक्सुअल अर्ज वाली जो ये है ये यहाँ पे डिमिनिश हो जाती है और कुछ टाइम के बाद फिर किसी अदर स्टेज में ये दोबारा से री इमर्ज होती है। तो वो स्टेज कौन सी है, वो स्टेज और ये कब री इमर्ज होती है। तो अगर हम बात करें तो ट्वेल्व प्लस वाली जो एज होती है, जब ट्वेल्व प्लस की एज की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सेक्सुअल अर्जेज री इमर्ज होती हैं, जो कि कौन से स्टेज है, जेनाइटल स्टेज। तो ये ऑडिपस कॉम्प्लेक्स और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स कौन सी स्टेज में डिस्कस किया, ये स्टेज आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। और अगर हम बात करें कि दोबारा ये इलेक्ट्रा जो ये ऑडिपस कॉम्प्लेक्स और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पे फर्स्ट टाइम पे सेक्सुअल अर्जेज जो है वो इमर्ज होती हैं, उसके बाद ये डिमिनिश हो जाती हैं, उसके बाद दोबारा री इमर्ज होती हैं, तब ये होती हैं जेनाइटल वाले स्टेज में, जो लास्ट फिफ्थ स्टेज है, उसकी एज क्या है, twelve plus years. Next question आता है, which theory was given by Erikson. तो हमने लास्ट वीडियो में भी एक क्वेश्चन किया था कि साइकोसोशल थ्योरी किसने दी है, तो सिंपल सी बात है, जो साइकोसोशल थ्योरी है वो एरिक्सन ने दी है और कई सारे लोगों ने आंसर भी किया था और सबने सही आंसर किया। तो एरिक्सन की अगर हम बात करें तो ये साइकोसोशल थ्योरी दी है एरिक एरिक्सन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, workman compensation is paid to worker. जो वर्कर हैं उनको वर्क वर्क्समैन कंपनसेशन कब दिया जाता है, मतलब कामगार के मुआवजे का भुगतान एक कार्यकर्ता को किया जाता है। मुआवजा कब देते हैं, जब कोई लॉस होता है या कोई किसी के साथ कुछ सेटलमेंट करना है या हम चीज़ें अदली बदली कर रहे हैं, तब यहाँ पे हम मुआवजा देते हैं। जैसे आपने देखा होगा मोस्टली ये ऐसा होता है जब रोड कहीं सरकार को, जब गवर्नमेंट की तरफ से कहीं रोड्स बनती हैं, वहाँ पे उस रोड में जिसकी भी जितनी भी ज़मीन या प्रॉपर्टी जा रही है उनको उस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग मुआवजा दिया जाता है। तो उसी की यहाँ पे बात कर रहे हैं कि कंपनी में कोई वर्कर अगर काम कर रहा है तो उसको मुआवजा कब दिया जाता है। तो कंपनी में अगर कोई वर्कर काम कर रहा है तो उसको मुआवजा तब देते हैं जब उसको काम करते टाइम कोई इंजरी हो जाए, कुछ चोट लग जाए, तब उसको वहाँ पे जो पैसे दिए जाते हैं या वो जो उसको चोट हुई है या उसको जो भी लॉस हुआ है उसके फुलफिलमेंट के लिए जो उसको पैसा दिया जाता है उसको बोलते हैं वर्क्समैन कंपनसेशन। तो जब काम के टाइम या कंपनी में काम के टाइम जब कोई इंजरी हो जाती है तब उसको जो पैसा दिया जाता है उसको बोलते हैं वर्कमैन कंपनसेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, one of the motif used in bandhani. Bandhani means tie dye, tie and dye. तो टाई एंड डाई में कौन सा मोटिफ यूज़ किया जाता है? तो टाई एंड डाई की अगर हम बात करें तो उसमें लड्डू जलेबी ये वाला ऑप्शन सही है, ये लड्डू जलेबी का मोटिफ यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, occurs when adults meets a child's basic need for survival. जब वयस्क जीवित रहने के लिए बच्चे की बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करते हैं, तो हमने ये जो एरिक एरिक्सन की साइकोसोशल थ्योरी, यहाँ पे देखो एक बच्चा और एक एडल्ट के बीच के कनेक्शन की बात कर रहे हैं, तो मीन्स यहाँ पे सोशल एक सोशल रिलेशनशिप डेवलप हो रहा है। तो यहाँ पे हम बात करें कर रहे हैं उसकी थ्योरी की, एरिक एरिक्सन की थ्योरी की, क्योंकि एरिक एरिक्सन ने जो एट आठ जो बेसिक स्टेज के बारे में बात की है कि अगर कोई बच्चा है उसका प्रॉपर डेवलपमेंट हो रहा है, तो उन्होंने पूरी डेवलपमेंट में आठ स्टेज के बारे में बात की है। ये वीडियो भी हमने अच्छे से प्रॉपर से डिस्कस किया है, तो ये वीडियो भी आपको चैनल पे मिल जाएगा।
तो यहाँ पे बात की गई कि बच्चे की कौन सी बिल्कुल बुनियादी नीड है या बेसिक नीड है जो बच्चे को आगे सर्वाइवल के लिए हेल्प करती है। तो जो छोटा बच्चा होता है वो सबसे पहले क्या सोच सीखता है? ट्रस्ट करना। अगर आपने अपने पेरेंट्स से कुछ डिमांड की, वो उनकी डिमांड फुलफ़िल की गई, तो उनसे वहाँ से एक उनको ट्रस्ट आता है कि हाँ, अगर हम अपने बड़ों से या किसी से कुछ हेल्प की बात करते हैं या हमको कोई नीड है, हम अपनी आवश्यकता उनको बताते हैं, तो वहाँ से ये हमारी जो नीड है वो फुलफ़िल होगी। मीन्स उनमें एक विश्वास आता है कि अगर हम, हमारे जो बड़े हैं, हमसे जो एल्डर हैं, हमारे पेरेंट्स हैं, ये हमारे लिए हमें हेल्प करते हैं। तो यहाँ से क्या डेवलप होता है? ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट। अगर उनकी नीड फुलफिल हो रही है तो उनमें ट्रस्ट आएगा, वो आगे की चीज़ों पे फिर जो आगे लाइफ में जो कुछ उनके रिलेशनशिप्स आने वाले हैं या उनको कोई कोई सिचुएशन, कोई डिफ़िकल्ट सिचुएशन आ रही है कुछ, तो वहाँ पे वो विश्वास करना सीख पाएंगे। और अगर छोटे में ही उनकी बातों को विश्वास नहीं किया जा रहा है या उन्होंने कुछ उनकी नीड है वो प्रॉपर फुलफिल नहीं हो रही है, तो वहाँ से उनमें मिसट्रस्ट डेवलप होगा, वो आगे लाइफ में भी चीज़ों पर जल्दी विश्वास नहीं कर पाएंगे। तो ये एक बेसिक नीड की अगर हम बात करें तो एरिक एरिक्सन की ये फर्स्ट स्टेज है ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट, जो कि चाइल्ड की बेसिक नीड है सर्वाइवल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है begins during pre operational stage. Pre operational stage कब में क्या डेवलपमेंट स्टार्ट होता है और ये प्री ऑपरेशनल स्टेज कौन से ईयर से स्टार्ट होती है? देखो ये फ्रूड की जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी है उसकी अगर हम बात करें तो उसमें आती है ये प्री प्री ऑपरेशनल स्टेज। तो प्री ऑपरेशनल स्टेज इसका जो स्टेज का जो टाइम पीरियड है कि दो से सात साल, आठ साल, दस साल, बारह साल या ज़ीरो टू टू ईयर्स, कौन सा वाला इसका टाइम टाइम पीरियड है ये आपको बताना है। तो आपके पास दो क्वेश्चन हो गए, Oedipus complex and Electra complex कौन सी स्टेज में ये कैरेक्टरिस्टिक पाए जाते हैं। उसके बाद आता है ये प्री ऑपरेशनल स्टेज जो है इसका जो ड्यूरिंग जो इसका ड्यूरिंग टाइम पीरियड क्या है, ये प्री ऑपरेशनल स्टेज कौन से ईयर से स्टार्ट होकर कौन से ईयर तक रहती है, तो ये आपको बताना है। और प्री ऑपरेशनल स्टेज की अगर हम बात करें तो उसमें पूछा गया है कि इसमें ड्यूरिंग प्री ऑपरेशनल स्टेज क्या डेवलपमेंट होता है। तो अगर हम बात करें वॉकिंग, तो बच्चा एक पहले साल में चलना सीख जाता है, मीन सेंसरी मोटर में बच्चा चलना सीख जाता है। उसके बाद क्राइंग, क्राइंग तो बच्चा at a time of birth भी, जब बर्थ होने के बाद क्राइंग आता है। टूथ डेवलपमेंट की अगर हम बात करें तो ये भी एट टू नाइन मंथ में टूथ का जो है इरप्शन होने लगता है, दांत निकलने लगते हैं। प्री ऑपरेशनल स्टेज में स्पेशली लैंग्वेज डेवलपमेंट होता है, तो ऑप्शन नंबर बी ये सही हो जाएगा। जो प्री ऑपरेशनल स्टेज है इसमें मेनली लैंग्वेज डेवलपमेंट होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है salt is added in dyeing for. Dye जब हम टाई एंड डाई करते हैं या डाई करते हैं तो उसमें सॉल्ट क्यों ऐड किया जाता है, क्या रीज़न है? ऑप्शन है एब्जॉर्प्शन, एग्जॉशन, सॉल्युबिलिटी या ऑल the above. जब हम डाई कर रहे हैं तो फैब्रिक के अकॉर्डिंग डाई यूज़ की गई, फैब्रिक ने डाई को एब्जॉर्ब कर लिया तो ये हो गया डाइंग। लेकिन सॉल्ट यूज़ किया है क्यों? क्योंकि अगर हमने डाई सोल्यूशन लिया है, इसमें हंड्रेड परसेंट डाई है, कोई कपड़ा इसमें डाई किया, कपड़े ने नाइन्टी परसेंट डाई को एब्जॉर्ब कर लिया जो कि फाइबर्स के अंदर चली गई, बची टेन परसेंट वो कपड़े के सरफेस के ऊपर इकट्ठी हो गई। तो जब भी कपड़ा धोएँगे उसमें से जो सरफेस के ऊपर टेन परसेंट डाई जो इकट्ठी है इसका कलर निकलेगा। तो इसीलिए नमक यूज़ करते हैं, सॉल्ट यूज़ करते हैं कि जो ऊपर ये कलर जो कपड़े के ऊपर जो सरफेस पे जो कलर जमा हो रहा है ये कलर ना जमा हो और फर्स्ट वॉश में ही जब कपड़े को धोते हैं तो सारा कलर जो सरफेस के ऊपर है वो निकल जाए और जो फाइबर्स के अंदर है वो बिल्कुल अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। तो एग्जॉशन के लिए जो एग्जॉशन है, एग्जॉशन के लिए नमक को मिलाया जाता है डाई में कि जो भी एक्स्ट्रा कलर है वो कपड़े में इधर उधर ना लग के एक बार फर्स्ट वॉश में ही एग्जॉस्ट हो जाए, मीन्स निकल जाए। तो स्पेशली एग्जॉशन के लिए नमक को डाई में मिलाया जाता है। नेक्स्ट को अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। एंड आपके पास क्वेश्चन हो गए दो, ऑडिपस कॉम्प्लेक्स, ऑडिपस कॉम्प्लेक्स और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स कौन से स्टेज में आते हैं। उसके बाद जो प्री ऑपरेशनल स्टेज है इसका टाइम पीरियड क्या है, मीन्स कौन से ईयर से या कब से स्टार्ट होके कौन से ईयर तक ख़त्म होती है। एंड अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी ओ टी एस, ये कई बार नेट के एग्जाम में पूछा गया है, इसका फुल फॉर्म पूछा गया है कि जी ओ टी एस का फुल फॉर्म क्या है। तो अगर हम बात करें जी ओ टी एस की तो उसका फुल फॉर्म है global organic textile standards. Option number B जो ये है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है changes in feature is affected development. Changes in feature means जैसे जैसे चाइल्ड की अगर हम बात करें, चाइल्ड जो है वो ग्रो कर रहा है तो उसमें कुछ नए कैरेक्टरिस्टिक डेवलप हो रहे हैं, नई चीज़ें वो सीख रहा है, उसके फीचर्स में चेंजमेंट हो रहा है, तो ये कैसे आता है? तो ये जो चेंज फीचर में जो चेंजमेंट हो रहा है, डेवलप डेवलपमेंट जो हो रहा है वो उस क्या चीज़ें जो हैं वो उसको अफेक्ट करती हैं। तो सबसे पहले लर्निंग एंड मैच्योरिटी, बच्चा जब बड़ा हो रहा है, वो मैच्योर हो रहा है, नई चीज़ें सीख रहा है, तो ये लर्निंग और मैच्योरिटी जो है ये फीचर के जो फीचर चेंज है इसको अफेक्ट करता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ये सही हो जाएगा, both A and B. Next question आता है human development is affected by.
जो ह्यूमन डेवलपमेंट हो रहा है मीन्स कोई पर्सन है वो एक एनवायरनमेंट में रहता है, ये कोई पर्सन है, ये उसकी सोसाइटी है, यहाँ का एनवायरनमेंट क्या है, उसके अपने जो पेरेंट्स है जो उसको कैरेक्टरिस्टिक मिले हैं, जीन या हेरिडिटरी, उसकी हेरिडिटरी प्रोफाइल क्या है। तो अगर हम ह्यूमन डेवलपमेंट की बात करें तो उसमें उसका एनवायरनमेंट और हेरिडिटरी कैरेक्टरिस्टिक, ये दोनों चीज़ें ह्यूमन के डेवलपमेंट को अफेक्ट करती हैं। तो both A and B option जो है ये सही हो जाएगा। Both A and B, hereditary environment, ये दोनों चीज़ें ह्यूमन डेवलपमेंट को अफेक्ट करती हैं, मानव के विकास को अफेक्ट करती हैं। One of the type of utility is, ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, NET के एग्जाम में। One of the type of utility, इनमें से कौन सी एक उपयोगिता का प्रकार है? तो जो डिमिनिशिंग यूटिलिटी है ये एक उपयोगिता का प्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, why is conflict easy to happen in peer groups? Peer groups means जो फ्रेंड सर्कल होता है उनमें कॉन्फ्लिक्ट्स, या हम बोल सकते हैं कि किसी भी बात पे उनका जो उनके पॉइंट्स ऑफ व्यू होते हैं वो रिफ्लेक्ट करते हैं या उनका डिस्कशन करते हैं, तो किसी भी चीज़ पे उनमें कॉन्फ्लिक्ट जल्दी क्यों होते हैं? जो भी पीयर ग्रुप हैं उनमें कॉन्फ्लिक्ट जल्दी क्यों होते हैं? तो childrens are rude, children want to lead the group, children come from various backgrounds, children may not listen to each other. तो पीयर ग्रुप है मीन्स फ्रेंड सर्कल है, कोई एक ग्रुप है उसमें फाइव फ्रेंड्स हैं, तो पांचों फ्रेंड का बैकग्राउंड जो है अलग-अलग होगा, किसी की कुछ थिंकिंग है, किसी की कुछ थिंकिंग है। तो यहाँ पे पॉइंट ऑफ व्यू, अगर कुछ पॉइंट है, कुछ डिस्कशन हो रहा है तो वो एक दूसरे को अफेक्ट करता है। मीन्स इसमें सही ऑप्शन हो जाएगा कि जो चिल्ड्रन हैं, इनके जो फ्रेंड्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट बैकग्राउंड से आते हैं, इसीलिए उनमें कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं वो ज़्यादा होते हैं। अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, families have the most profound impact in, परिवार का सबसे गहरा प्रभाव पड़ता है किस पे? अगर कोई बच्चा है, कोई चाइल्ड है, तो उसका फैमिली का जो है उस पे बच्चे पे सबसे ज़्यादा इफेक्ट क्या पड़ता है? ऑप्शन है spoiling, nurturing, training, none of these. तो सिंपल सी बात है, जो फैमिली है वो अपने बच्चों को कैसे नर्चर कर रही है, उनको कैसे पोषण दे रही है, उनकी कैसे टेक केयर कर रही है, उनको देखभाल कैसे कर रही है, तो उसका जो आंसर हो जाएगा वो है नर्चरिंग। कोई भी फैमिली अपने बच्चों को बिगाड़ती तो है नहीं, तो स्पॉइलिंग तो ऐसे ही निगेटिव है, कट जाएगा। उसके बाद बचा क्या नर्चरिंग। ट्रेनिंग मीन्स किसी चीज़ के लिए उनको ट्रेन करना, तो ये फैमिली नहीं करती, फैमिली उनको कुछ सिखाती है, अपने मॉरल वैल्यूज़ देना, उनको उनका पोषण करना कि वो कैसे वो ग्रो करे, उनको वैल्यूज़ सिखाना, तो नर्चरिंग में ये सब आ जाता है। तो family have the most profound impact in nurturing means बच्चों को कैसे क्या चीज़ें सिखानी हैं, ये आता है नर्चरिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, theories that has not theorist that has not, ये क्वेश्चन आपको ध्यान से पढ़ना है, जहाँ पे नॉट दिया होता है, ये भी NET के एग्जाम में पूछा गया है कि theorist that has not extended the work of psychoanalytic theorist Freud. Freud ने काम किया है। जो जो Psychoanalysis थ्योरी है फ्रूड की, तो फ्रूड की Psychoanalysis थ्योरी पे और भी कई सारे थ्योरिस्ट ने काम किया है, बट इनमें जो ऑप्शन दिए हैं इनमें से कौन सा थ्योरिस्ट है जिसने फ्रूड की साइको एनालिटिक थ्योरी पे काम नहीं किया है। तो यहाँ पे अगर आपने कुछ थ्योरीज अगर आपने पढ़ी हैं तो आपको पता होगा एरिक एरिक्सन ने किया है। उसके बाद अगर आपको नहीं पता है तो यूरी ब्रोनफ्रेनर ने आपने पढ़ा होगा, इन्होंने इकोलॉजिकल सिस्टम थ्योरी दी है। तो सिंपल सी बात है, इन्होंने इकोलॉजिकल सिस्टम थ्योरी दी है तो इन्होंने साइकोएनालिटिक थ्योरी के बारे में काम नहीं किया है। तो ऑप्शन नंबर सी सही है कि जो फ्रूड की जो साइको एनालिटिक थ्योरी है उस पर यूरी फ्रोन यूरी ब्रोनफ्रेनर ने काम नहीं किया है। बाकी Erik Erikson, Carl Jung, Alfred Adler, इन लोगों ने फ्रूड की जो Psychoanalysis थ्योरी है उस पर काम किया है और यूरी ब्रोनफेनब्रेनर ने काम नहीं किया है। और यहाँ पे पूछा है किसने काम नहीं किया है। From where does ovum is released? Ovum कहाँ से रिलीज होते हैं? तो ओवम जो है वो ओवरी से रिलीज होते हैं और उनका फर्टिलाइजेशन फैलोपियन ट्यूब में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, according to Freud at which age children is struggle with sexual desire towards opposite sex. ये आंसर हम नहीं बताएंगे आपको, नेक्स्ट इसको पहले ही पूछा गया कि Oedipus complex and Electra complex, जिसमें जो बच्चे हैं उनको अपोजिट सेक्स पेरेंट्स की तरफ उनको सेक्सुअल डिज़ायर्स होती हैं अपोजिट सेक्स की पेरेंट्स की तरफ, तो ये कौन सी स्टेज में होता है, तो ये आपको बताना है। इसका आंसर हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे, आपको इसका आंसर कमेंट सेक्शन में देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, how does long how long does period of zygote last after fertilization. Fertilization के बाद जो जाइगोट का पीरियड है, इसको कहीं कहीं आप ओवम भी पढ़ेंगे, तो जाइगोट दिया है या ओवम दिया है तो ये दोनों वर्ड सही हैं। तो ओवम का पीरियड या फिर जाइगोट का पीरियड फर्टिलाइजेशन के बाद कब तक का होता है, तो जो हमने पढ़ रखा है ओवम, एम्ब्रियो, फीटस तीन पार्ट में डिवाइडेड होती है। पूरा जो प्रेगनेंसी का जो पूरा पीरियड है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड है, ओवम, एम्ब्रियो एंड फीटस। तो ये अगर हम जाइगोट की बात करें या ओवम की बात करें तो ये दो वीक, जो जीरो से टू वीक का जो टाइम होता है उसको हम बोलते हैं जाइगोट का। Three to nine week embryo और नाइन वीक के बाद टिल डिलीवरी तक का जो पीरियड होता है उसको बोलते हैं फीटस। तो ये जाइगोट की बात की गई है कि फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट का पीरियड क्या होता है, तो जीरो से दो वीक का जो पीरियड है वो जाइगोट, उसको बोलेंगे पीरियड ऑफ जाइगोट। एंड अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। एंड अगर अभी तक आपने Youtube channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। एंड दो क्वेश्चन हैं आपके लिए, Oedipus complex and Electra complex, ये कौन सी स्टेज में इनके बारे में डिस्क्राइब किया गया है, कैरेक्टरिस्टिक कौन से स्टेज में बताए गए हैं, वो स्टेज का नाम आपको देना है। उसके बाद प्री ऑपरेशनल स्टेज, कितने साल से लेकर कितने साल तक ये प्री ऑपरेशनल स्टेज रहती है, ये भी आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the very best, good luck, bye bye.